Among the given compound, the total number of aromatic compound is, आप number of ways से, आप aromatic structures वगेरा देख सकते हो, लेकिन, देखे, मैं आपको एक बहुत easy तरीका बताता हूँ, वो basic ही है, जो, देखे, क्या conditions होती है, किसी भी aromatic structure के लिए, पहला तो है, आपका, जो cyclic conjugation होनी चाहिए, correct, cyclic conjugation के साथ-साथ, इसमें, ये एक planar structure होना चाहिए, और वो part की बात कर रहा हूँ, जो की, हम जिसमें देख रहा है, aromaticity, और तीसरा होता है, 4N plus pi electrons, correct, आप देखे, cyclic conjugation में, बच्चे बहुत confused होते, लेकिन, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, we know, कि जब C double bond, C double bond, ये मैं देख रहा हूँ, अभी cyclic नहीं, conjugation है लेकिन, इसमें सबसे easy तरीका conjugation क्या है, देखे, जो double bond बनता है, वो किसले बनना है, कैसे बनना है, ये p जो orbitals हैं, इन सब में, इसकी जब overlapping हुई होगी, तो ये, देखे, ये तो sigma bond बन गया, और जो double bond है, वो इसकी overlapping से बना होगा, समझ में है, तो ये double bond इसकी overlapping से बना होग correct, तो ये, अब आपको क्या देखना है, अगर ये जो p वाले lobs हैं, समझ में है, इन में ये, मलब एक तरह से electron share कर रहे हैं, ये empty भी हैं, कुल मिला के, अगर ये lobs आपको दिख रहे हैं, ठीक है, तो आप क्या करो कि conjugation में वहाँ तरह है, for example, अगर मैं इस तरह से कर दूँ ये, यहाँ पर कर दूँ, अब यहाँ पर सिर्फर सिफ्स, एच एच में क्या है, सिग्मा सिग्मा बोंड से, ये वाले यहाँ पर आए हैं, तो अब क्या ये conjugation में है, कहां तक है, देखिए, इस carbon पर वो empty वाला नहीं है, या electron वाला भी नहीं है, तो इसका मतलब क्या इसमें negative charge लिख लो, loan पर है तो loan पर लिख लो, positive charge होता है, तो इसमें हम क्या बोलता है, positive charge है, फिर radical है, तो इसमें क्या गरता है, एक electron बना दे तो, बस यही है, बस आपको lobs देखने है, बस अब simple देख लो, देखे, यह तो आपको वैसे भी दिख रहा है, non-aromatic है, लेकिन इसके बीच में double bond, यहाँ पर तो सारे sp2 hybridized carbon नहीं है, similarly इसमें और इसमें, और इसमें और इसमें, अब देखे, यहाँ से जब आते हो, यानि अब जब cyclic conjugation में lobs देख रहा हूँ, तो जिस carbon से उठाके, अगर वापस आ गया मैं उसी carbon तक, तो इसका मतलब वो cyclic conjugation में है, जैसा बेंजीन में देखो, बेंजीन में इस पर भी यह double bond है, यहाँ पर भी इधर, इधर, तो यहाँ से अगर मैं निकलता हूँ, गूम के वापस उसी carbon पालता हूँ, तो cyclic conjugation हो गया, correct, अब मैं यहाँ से निकलता हूँ, यहाँ पर ठीक है, लोब, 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 यहाँ गया, cyclic conjugation है यही नहीं, मुझे आगे देखना ही नहीं अगर यह ही कट गया, तो इसका मतलब यह नहीं है, incorrect, similarly इसमें देखो आप, यहाँ से लोब स्टार्ट हुआ, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, इस carbon पर भी है, इस carbon पर भी है, ओ इस carbon पर भी है, और इस carbon को देखो 4 and 5 plus कैसे 1, 2, 3, 4, 5 and 6 मुझे पूरे आगे वाले को count भी नहीं करना है ठीक है तिस 6 electrons मतलब 4 and 5 plus electrons को follow कर रहा है समझ में आपको तो बस अब 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसको भी देखोगे तो ये भी follow कर रहा है तो ये क्या हो गया aromatic हो गया planar structure तो हैं 6, 6 और 5 के हैं similarly इसमें अगर आप देखोगे ये वाला पाटता को direct benzene दिख रहा है और ये क्या है बस branch है इस branch से confuse मतो इसको assume करो जैसे benzene को आप aromatic कहते हो तो क्या आप OME अगर रहनिसोल बना दो या फिर अगर इस type का compound मना दो तो क्या ये non aromatic हो जाएगा क् एक simple ray ring बना दो तो non aromatic हो जाएगा अगर नहीं aromatic है ना भाई एक benzene ring present है तो ये क्यों नहीं होगा फिर तो इसका मतलब ये भी जो आपका है aromatic है similarly इसमें भी मुझे आगे जादा देखने की जोती नहीं है ये भी aromatic दिख रहा है aromatic दिख रहा है 1,2,3,4,5,6,6 electrons दिख रहे हैं तो ये भी aromatic ही हो गए तो 1,2,3 कितने number पूछा तो 3 आपके total aromatic हो गए and that is your final answer